Hi guys, welcome back to our channel. Friends, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं ये mirchi ka achar. जी हाँ, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है ये अचार खाने में। आज इसी की recipe मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस अचार को बनाने के लिए ना तो हमने मिर्ची को कट लगाना है कोई भी और ना ही इसके टुकड़े करने हैं। सिर्फ इसकी डंडियाँ निकाल के साबुत मिर्ची के साथ ही हम अचार बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं recipe कैसे है mirchi ka achar.
तो हमारे Hari Mirchi ka achar के लिए ये सभी मिर्ची से हमने डंडी निकाल देनी है। ये इस तरह से जो पीछे इसकी डंडी है ना, इसे निकाल देना है। ये देखिए सारी मैंने डंडियाँ रिमूव कर दी हैं और इसमें कोई चीरा नहीं लगाना है, सिर्फ इसकी डंडी निकालनी है। ये वाली डंडी हमने ऐसे निकाल देनी है। ये लीजिए, सारी मिर्ची की डंडियाँ निकल चुकी हैं।
मिर्ची की सारी डंडियाँ हमने हटा दी हैं और ये डंडियाँ हटाने के बाद भी मैंने इसे 10-15 मिनट के लिए पंखे में हवा में सुखा लिया है ताकि डंडियों के नीचे ज़रा सा भी मॉइस्चर ना बचे, अच्छी तरह से सूख जाए। और उससे पहले भी मैंने इसे पानी से वॉश करने के बाद अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिया था, सुखा लिया था सारा पानी। तो अभी इसे हम छोंक लगाएंगे, उसके लिए कढ़ाई हमने गैस पे रखी है। और ये मिर्ची वज़न में मैंने ली है 100 ग्राम, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, उसके हिसाब से आप इसका रेशो रखेंगे। तो चलिए बनाते हैं फिर mirchi ka achar. तो गैस पे कढ़ाई हमने रखी थी, उसमें एक टेबलस्पून यानी एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम कर लिया है। इसके लिए अपने सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करना है। 100 ग्राम मिर्ची के लिए मैं एक टेबलस्पून सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून राई, इसे मैंने दरदरा पीस लिया है। गैस की आंच को बिल्कुल कम रखना है। और ये 1 टीस्पून मैंने काली सरसों उसे दरदरा पीस लिया है और 1 टेबलस्पून नमक ले रही हूँ और हाफ टी स्पून देगी मिर्च यानी कश्मीरी लाल मिर्च, इसमें हल्का सा डार्क रंग देने के लिए, और 2-3 पिंच हल्दी। और गैस को मैंने बंद किया क्योंकि ये जल जाएगा सब कुछ। तेल, तेल काफ़ी गर्म हो चुका है, तो ये सब कुछ इसमें ऐड कर दिया हमने। और इसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं हाफ टी स्पून ये कलौंजी के दाने। आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, 1 टीस्पून भी डाल सकते हैं। अगर आपको कलौंजी ज़्यादा डालना अच्छा लगता है तो इसमें 1 टीस्पून आप डाल सकते हैं। तो ये हमारा मसाला सारा गर्म हो चुका है, नमक, मिर्ची, हल्दी, राई, सरसों। और हमने इस अचार का एक मेन ट्रिक है कि इसमें हमने चाकू से चीरा बिल्कुल नहीं लगाना है, ऐसे साबुत ही रखना है, इसमें चीरा नहीं देना हमने, सिर्फ डंडियाँ इसकी निकाली हैं। और इसे कढ़ाई में मिक्स कर दिया। गैस को हमने बंद किया हुआ है। पूरी तरह से सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे, फिर हमने गैस को ऑन करना है। वो इसलिए ताकि जो फर्स्ट टाइम बना रहे हैं उनके लिए प्रॉब्लम ना आए, मसाला जल ना जाए। तो गैस को मैंने ऑन किया है और सिम पे रखा है, उसे बिल्कुल स्लो रखना है। वैसे दो तीन मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, बस दो तीन मिनट ही इसे थोड़ा सा सौते करना है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस अचार को आप लोहे के बर्तन में बिल्कुल ना बनाएं, या तो एल्यूमिनियम का बर्तन लें या फिर आप नॉन स्टिक भी ले सकते हैं। इसे अचार को सिर्फ दो या तीन मिनट तक ही हमने सेक लगाना है, यानी कढ़ाई में से पकाना है दो या तीन मिनट बस। और ये recipe मेरी फ्रेंड से मैंने देखा है, Mrs Jyoti. Thanks Mrs Jyoti, ये उन्हीं की recipe है। बहुत टेस्टी अचार बनता है, आप ज़रूर बना के खाएं और सबको खिलाएं। तो इसे तीन मिनट हो चुके हैं कढ़ाई में पकते हुए। तो अभी हम गैस को करते हैं ऑफ। और अचार तो हमारा रेडी है, लेकिन हम इसे दस मिनट के लिए छोड़ेंगे। थोड़ा सा ये हल्का ठंडा हो जाए, फिर हम इसमें सिरका ऐड करेंगे। सिरका अभी नहीं डालना है, वरना इसके टेस्ट में जो हम टेस्ट चाहते हैं वो नहीं आ पाएगा, टेस्ट में काफ़ी डिफरेंस हो जाएगा। तो गैस को बंद किए हुए आठ दस मिनट हो चुके हैं। इससे ज़्यादा इसे ठंडा नहीं करना है, बिल्कुल ठंडा नहीं करना कि एकदम से ठंडा हो जाए, गर्म रहना चाहिए। इतना गर्म रहना चाहिए कि हम उसे हाथ से टच कर सकें, नहीं तो अचार का टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं वन टेबलस्पून सिरका यानी विनेगर। मैं यहाँ पे वाइट विनेगर ले रही हूँ। अगर आप ज़्यादा सिरका खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन सौ ग्राम मिर्ची के लिए इतना सिरका पर्याप्त है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप इसे अभी तुरंत खा सकते हैं, लेकिन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होएगा अभी, क्योंकि अभी नमक इसके अंदर तक नहीं गया है। आप इसे चार या पाँच दिन के बाद खाना शुरू करें, इसका ज़्यादा बढ़िया टेस्ट लेने के लिए। तो आप इसे चार पाँच दिन के लिए धूप भी लगा सकते हैं, या फिर बिना धूप के भी आप इसे अंदर ही रखें तो भी ये ख़राब नहीं होगा। तो आप इसे चार या पाँच दिन के बाद ही खाना शुरू करें। इसका स्वाद आप हमेशा याद रखोगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये अचार बनता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।
तो अचार हमारा बिल्कुल रेडी है। इसे दो ढाई घंटे तक ठंडा होने दें। बिल्कुल ठंडा होने के बाद ही आप इसे किसी प्लास्टिक या फिर कांच की साफ बर्नी में भर के रख लें और धूप दिखाएं दो तीन दिन की। अगर धूप नहीं भी दिखाएंगे तो भी चलेगा। तो अगर आपको ये मेरी recipe अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई आइडिया के साथ, एक नई recipe के साथ। Bye bye.